जी, तो एक क्लाइंट का क्वेश्चन था कि एक हेल्दी Relationship कैसे चल सकता है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी Relationship चलाने के लिए। मैं एक जगह पे पढ़ रही थी कि अगर रिश्ता अहम है तो बात भूल जाओ, और अगर बात अहम है तो रिश्ता भी भूल जाओ। ये बात इस कदर मुझे खूबसूरत लगी और मैं यही सोच रही थी कि कुछ लोग बोलते वक्त बिल्कुल नहीं सोचते और इतना कुछ बोल देते हैं, और बोल देने के बाद वो ये भी सोच रहे होते हैं कि हमारा जो रिश्ता है वो पहले की तरह ही मजबूत रहे, जबकि ऐसा नहीं होता। If the relationship is more important to you, then you have to put your pride aside. So if ego is more important, then आप रिश्ता भूल जाओ। फिर थोड़ी बहुत नोक झोंक किस घर में नहीं होती, हर जगह पर होती है। तो आपको चाहिए कि sorry बोल दो और फ़ौरन बोल दो। अगर आपके लिए रिश्ता इंपॉर्टेंट है तो फिर आपको ये चीज़ नहीं सोचनी कि पहले कौन sorry बोलेगा, ठीक है। तो आप बोल दो या आपका पार्टनर पहले बोल दे, दोनों तरफ से जो भी बोल दे, जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपने अपने रिश्ते को बचाना है। तो ये चीज़ जो है इसको जहन में रखना चाहिए। लेकिन फॉर एग्जांपल कुछ लोग होते हैं कि वो ये सोच में पड़ जाते हैं कि मैं पहले क्यों sorry बोलूँ, अगला भी तो बोल सकता है, हर बार मैं ही क्यों। तो इसके लिए ये है कि जब आपको इस तरह की कोई सोच या इस तरह की थॉट आ रही हो तो आप ज़रूर ये चीज़ अपने आप से पूछें, अपने आप को क्वेश्चन करें कि अगर मैं इतने दिन से उसे अप्रोच नहीं कर रहा तो एम आई फ़ाइन, और ये चीज़ मुझे बॉदर कर रही है। अगर if yes तो कह दो जो कहना है। It's mean कि आप कुछ कहना चाह रहे हो अपने पार्टनर से, तो आप उसे ज़रूर कर दो। अगर कोई भी बात आपको बार बार बॉदर कर रही है, ये चीज़ बॉदर कर रही है कि आप बात नहीं कर रहे, इसलिए फिर आपको जो कहना है आप कह दो और उस चीज़ को कहने में फिर देर मत करो, because life जो है वो बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल है। सो sorry कहने में कोई देर ना करे, sorry कह देने से कोई छोटा नहीं हो जाता, और आप sorry कह देने से अपना Relationship जो है वो और मजबूत कर लेते हो और और ख़ूबसूरत कर लेते हो।